हेलो, जय हिंद। देखिए फ्रेंड्स, RBSE 10th class की जो राजस्थान जीके की बुक है, इसके अंतर्गत जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है उसके अंतर्गत आज का जो हमारा टॉपिक है वो है राजस्थान की प्राचीन सभ्यताएं। और चैप्टर नंबर फर्स्ट का नाम आप सभी को पता है, राजस्थान का इतिहास एक परिचय। ये काफ़ी लंबा चौड़ा चैप्टर है, इसको हम डिटेल के अंतर्गत कवर कर रहे हैं क्वेश्चन आंसर के फॉर्मेट के अंतर्गत। तो आप अच्छे से इस सीरीज को फॉलो करिएगा। अगर आपने फर्स्ट क्लास नहीं देखी है तो आप चैनल को विजिट करके उसको देख सकते हैं। और इस वीडियो के एंड में आपको एक कमेंट वर्क भी मिलेगा जिसका आंसर आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में देना है। चलिए शुरुआत करते हैं यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। कालीबंगा सभ्यता के संबंध में यहाँ पर सही कथन कौन सा नहीं है वो बताना है। तो देखिए यहाँ से आपके लगभग चार फैक्ट कवर होने वाले हैं। यह सभ्यता 6000 वर्ष से भी अधिक प्राचीन मानी गई है। यह राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है। यहाँ से प्राप्त काली चूड़ियों के कारण इसका नाम कालीबंगा पड़ा। यह सभ्यता बनास नदी के किनारे विकसित हुई। तो यहाँ पर देखिए जो सही कथन नहीं है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ। देखिए जो कालीबंगा सभ्यता है ये घग्गर नदी के किनारे विकसित हुई थी, ना कि बनास नदी के किनारे। तो ये इसका सही आंसर है फोर्थ नंबर। बाकी ऊपर के तीनों कथन यहाँ पर सही है। उन्नीस सौ बावन में कालीबंगा की खोज किसने की थी? तो ये की गई थी अमलानंद घोष के द्वारा। सेकंड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही है। बीबी लाल और बी के थापर ने कालीबंगा में कब उत्खनन शुरू किया था? तो देखिए इन दोनों के द्वारा उत्खनन कार्य शुरू किया गया था कालीबंगा के अंतर्गत उन्नीस सौ इकसठ बासठ के अंतर्गत। यहाँ पर सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट। कालीबंगा का उत्खनन कितने चरणों या फिर स्तरों में किया गया? तो देखिए आरपीएससी के द्वारा ये प्रश्न पूछा हुआ है, आप जरूर ध्यान रखिएगा। टेंथ क्लास की बुक में ये फैक्ट दे रखा है। सही आंसर होगा यहाँ पर हमारा ऑप्शन नंबर थर्ड, पांच चरणों के अंतर्गत। तो ये पांच चरण के अंतर्गत जो देखिए प्रथम दो चरण हैं इनका संबंध है हड़प्पा सभ्यता से भी प्राचीन, और जो बाद में जो तीन जो चरण है जिनके अंतर्गत खुदाई की गई थी, तीसरा, चौथा और पांचवा चरण, इनमें जो भी हमें सामग्रियाँ प्राप्त हुई है वो समकालीन है हड़प्पा सभ्यता के। तो ये आप ध्यान रखिएगा। कालीबंगा सभ्यता को कितने भागों में बांटा गया है? तो देखिए कालीबंगा सभ्यता को दो भागों के अंतर्गत बांटा गया है। जो अगला जो प्रश्न था जस्ट इससे पहले वाला वो था कालीबंगा का जो उत्खनन है वो कितने चरणों के अंतर्गत हुआ है? तो पांच चरणों के अंतर्गत। अगर प्रश्न इस प्रकार आए कि कालीबंगा सभ्यता को कितने भागों में बांटा गया है तो दो भागों के अंतर्गत, प्राक हड़प्पा सभ्यता और हड़प्पा सभ्यता के अंतर्गत। कालीबंगा नगर की विशेषता है यह एक सुव्यवस्थित रूप से बसा हुआ नगर था। मकान बनाने में मिट्टी की ईंटों का प्रयोग किया गया था। यहाँ से जुते हुए खेत के साक्ष्य मिले हैं। यहाँ से लोग एक खेत में दो फसल उगाते थे या फिर सभी। तो देखिए कालीबंगा नगर के संबंध में जितने भी आप कथन दे रखे हैं ये सभी सही हैं। फोर्थ नंबर हमारा सही आंसर होगा, तो ये आप ध्यान रखिएगा।
कहाँ से एक बच्चे के कंकाल की खोपड़ी में छह छिद्र मिले हैं जिसे मस्तिष्क शोथ बीमारी के इलाज का प्रमाण माना जाता है? तो ये जो हमें साक्ष्य मिला ये कहाँ से मिला है? ये मिला है हमें कालीबंगा से। यहाँ पर फोर्थ नंबर ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा। और नीचे वाला फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा, कालीबंगा से मिले कब्रिस्तान से यहाँ के निवासियों के शवदान पद्धति की हमें जानकारी मिलती है। ये भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है, तो आप ध्यान रखिएगा। कहाँ से खिलौना बैलगाड़ी, हवन कुंड, लकड़ी की नाली और बेलनाकार मोहर प्राप्त हुई हैं? तो ये भी हमें प्राप्त हुई है कहाँ से? कालीबंगा से। तो आप ध्यान रखिएगा, जुते हुए खेत है, अग्निकुंड है, हवन है, ठीक है, हवन कुंड और जो बैलगाड़ी है, खिलौना बैलगाड़ी, लकड़ी की नाली, बेलनाकार मोहर, ये सभी हमें कहाँ से प्राप्त हुए? कालीबंगा से। कौन सी सभ्यता एक टीले के नीचे दबी हुई थी जिसे धूलकोट कहते हैं? तो यहाँ पर हमारा आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, आहड़। आहड़ सभ्यता। आहड़ सभ्यता उदयपुर शहर के पास आयड़ नदी के तट पर विकसित हुई थी। आहड़ जो है, आहड़ से चार हजार वर्ष पुरानी पाषाण धातु युगीन सभ्यता के अवशेष हमें मिले हैं, तो ये आप ध्यान रखिएगा। सर्वप्रथम उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में किसके नेतृत्व में आहड़ सभ्यता का उत्खनन शुरू हुआ? तो देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, कई बार के एग्जामों के अंतर्गत आया हुआ है। अक्षय कीर्ति व्यास इसका सही आंसर है, ऑप्शन नंबर थर्ड। आहड़ सभ्यता के संबंध में सत्य कथन कौन सा है वो बताना है। यहाँ मकान बनाने में ईंटों एवं पत्थरों का प्रयोग किया गया। यहाँ के लोग अपने मृतकों को गहने, गहनों के साथ में दफनाते थे। यहाँ के उत्खनन में मिट्टी के बर्तन हमें सर्वाधिक मिले हैं, जो आहड़ को लाल काले मिट्टी वाले जो बर्तन हैं, बर्तन वाली संस्कृति का प्रमुख केंद्र सिद्ध करते हैं, या फिर सभी। तो देखिए आहड़ सभ्यता के संबंध में तीनों कथन यहाँ पर सही है, तो ये तीनों फैक्ट आपको ध्यान में रखने हैं। निम्न में से किसे ताम्रवती नगरी भी कहा जाता है? तो देखिए ताम्रवती नगरी कहा जाता है आहड़ को। थर्ड नंबर ऑप्शन यहाँ पर सही आंसर होगा। तांबे के औजारों एवं उपकरणों के अत्यधिक प्रयोग के कारण यह नाम रखा गया। तो ये आप ध्यान रखिएगा, जो आहड़ है इसका नाम ताम्रवती नगरी किस कारण रखा गया? तांबे के यहाँ पर औजार और उपकरण काफ़ी अधिक प्रयोग में लाए जाते थे, इस कारण। उत्खनन से यहाँ पर आहड़ में रंगई छपई व्यवसाय के भी हमें अवशेष मिले हैं, तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा। राजसमंद जिले में बनास नदी के तट पर दो टीलों के उत्खनन के फलस्वरूप कौन सी सभ्यता प्रकाश में आई? तो देखिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड, गिलुंड सभ्यता। तो आप ध्यान रखिएगा। और जो भी बनास नदी के किनारे या तट पर जो भी सभ्यताएं विकसित हुई है उनको कहा जाता है बनास संस्कृति, ठीक है, बनास संस्कृति की सभ्यताएं। तो ये आप ध्यान रखिएगा।
गिलुंड सभ्यता का उत्खनन उन्नीस सौ सत्तावन अट्ठावन में किसके निर्देशन में किया गया था? तो देखिए ये किया गया था बी बी लाल के निर्देशन के अंतर्गत। तो ये आप ध्यान रखिएगा। और ये आप ध्यान रखिएगा, इसके बाद में उन्नीस सौ अंठानवे से लगाकर 2003 के मध्य में पूना के वी एस शिंदे और प्रोफेसर ग्रेगरी पोजल के निर्देशन में भी यहाँ पर उत्खनन हुआ था। उत्खनन से ताम्रयुगीन सभ्यता के अवशेष मिले हैं गिलुंड से, और जिसका समय 1900 से लगाकर 1700 ईसा पूर्व निर्धारित किया गया। तो ये फैक्ट आप ध्यान रखिएगा गिलुंड सभ्यता के संबंध में। गिलुंड से कितने प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं? तो देखिए गिलुंड से कुल पांच प्रकार के मिट्टी के बर्तन मिले हैं। तो ये प्रकार कौन कौन से हैं? देखिए फर्स्ट प्रकार है सादे प्रकार के बर्तन, मिट्टी के बर्तन, काले मिट्टी के बर्तन, पॉलिशदार, भूरे और लाल और काले चित्रित मृदभांड। तो ये आप ध्यान रखिएगा। गिलुंड से उत्खनन में मिट्टी के खिलौने, पत्थर की गोलियां और हाथी दांत की चूड़ियों के अवशेष भी मिले हैं। तो ये सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि टेंथ क्लास की बुक के अंतर्गत दे रखे हैं। कहाँ पर पक्की ईंटों का जो उपयोग है वो नहीं हुआ है? तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सेकंड, आहड़ में। और ये भी फैक्ट आप ध्यान रखिएगा कि पक्की हुई ईंटों का प्रचुर उपयोग या फिर प्रयोग कहाँ पर हुआ है, तो वो हुआ है गिलुंड के अंतर्गत। तो ये आप ध्यान रखिएगा। भीलवाड़ा जिले में कोठारी नदी के तट पर किसके द्वारा उन्नीस सौ सड़सठ से लगाकर 1970 के मध्य में बागोर सभ्यता का उत्खनन किया गया था? तो देखिए यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा वी एन मिश्र के द्वारा। तो ये आप ध्यान रखिएगा, थर्ड नंबर ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा। और देखिए यहाँ से जो प्रश्न है, प्रश्नों में से भी एक दो प्रश्न और बन सकते हैं, जैसे कि बागोर सभ्यता किस नदी के तट पर मिली है, ठीक है, या फिर विकसित हुई थी, तो कोठारी नदी के तट पर। किस जिले के अंतर्गत है, तो भीलवाड़ा जिले के अंतर्गत। और इसका उत्खनन कब किया गया था, तो ये टाइम पीरियड भी इसका ध्यान रखिएगा। तांबे की छेद वाली सुई कहाँ से प्राप्त हुई है, तो ये हमें प्राप्त हुई है बागोर से। फोर्थ नंबर ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा। बागोर से कृषि और पशुपालन के प्राचीनतम साक्ष्य भी हमें प्राप्त हुए हैं। कांतली नदी के उद्गम पर स्थित ताम्रयुगीन संस्कृति का महत्वपूर्ण स्थल कौन सा है, तो ये आप सभी को पता है, यह है गणेश्वर। 2800 ईसा पूर्व की गणेश्वर सभ्यता का उत्खनन किसके निर्देशन में हुआ, तो किसके निर्देशन में हुआ, सही आंसर है रतन चंद्र अग्रवाल के निर्देशन के अंतर्गत। और नीचे वाला फैक्ट भी आप ध्यान रखिएगा कि यहाँ से प्राप्त तांबे के उपकरणों में निन्यानवे प्रतिशत तांबा है, तो ये आप ध्यान रखिएगा।
ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी माना जाता है, तो ये माना जाता है गणेश्वर सभ्यता को। देखिए दो प्रश्न बनते हैं, एक तो बनता है कि ताम्रयुगीन सभ्यताओं की जननी आ, किसको कहा जाता है, तो गणेश्वर सभ्यता को, और एक ताम्रवती नगरी कौन सी है, तो वो है आहड़। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रखिएगा। कृपशवर्णी मृदपात्र जो है ये हमें कहाँ से प्राप्त हुए हैं, तो जो कृपशवर्णी मृदपात्र हैं ये हमें प्राप्त हुए हैं गणेश्वर से। फोर्थ नंबर ऑप्शन हमारा सही आंसर होगा। भीनमाल जिसका प्राचीन नाम है श्रीमाल का उत्खनन किसके द्वारा किया गया था, तो देखिए इसका उत्खनन किया गया था आर सी अग्रवाल के द्वारा। तो आप ये ध्यान रखिएगा। जस्ट आगे हमने देखा था गणेश्वर का उत्खनन भी आर सी अग्रवाल के द्वारा ही किया गया था इनके निर्देशन में, और आर सी अग्रवाल के द्वारा ही भीनमाल का भी उत्खनन किया गया था। तो ये आप ध्यान रखिएगा, रतन चंद्र अग्रवाल। कहाँ से एक रोमन एम्फोरा सुरापात्र व एक यूनानी सुराही मिली है, तो ये कहाँ से मिली है, सही आंसर होगा सेकंड नंबर ऑप्शन भीनमाल से। इसवाल सभ्यता वर्तमान में किस जिले में स्थित है, तो देखिए इसवाल स्थित है उदयपुर जिले के अंतर्गत, और इसवाल से हमें लोह उद्योग के साक्ष्य मिले हैं। बैराट जयपुर की बीजक पहाड़ी, भीम की जो डोंगरी है और महादेव जी की डोंगरी के अवशेष प्राप्त हुए हैं, से अवशेष प्राप्त हुए हैं, तो किन के अवशेष प्राप्त हुए हैं, हड़प्पा सभ्यता के, मौर्य काल के, या फिर दोनों, या फिर कोई नहीं। तो देखिए हड़प्पा सभ्यता के और मौर्य काल के इन दोनों के अवशेष हमें प्राप्त हुए हैं इन सभी स्थानों से। तो हमारा सही आंसर होगा थर्ड नंबर ऑप्शन दोनों। बैराट के संबंध में सत्य कथन कौन सा है वो यहाँ पर देखना है। देखिए सारे इंपॉर्टेंट यहाँ पर कथन है। इसका उत्खनन दयाराम साहनी, नील रतन बनर्जी और कैलाशनाथ दीक्षित के द्वारा किया गया। यहाँ से एक गोल मंदिर और अशोक के स्तंभ के अवशेष प्राप्त हुए हैं। बैराट के समीप अशोक का भाबरू अभिलेख प्राप्त हुआ है, जो अशोक के बौद्ध धर्म का अनुयायी होने का प्रमाण देता है, या फिर सभी। तो देखिए तीनों कथन यहाँ पर सही है, सभी हमारा सही आंसर होगा। और जो ये तीनों जो फैक्ट है ये किन्हीं न किन्हीं एग्जामों के अंतर्गत आए हुए हैं, तो ये आप जरूर ध्यान रखिएगा। ताम्रपाषाण कालीन सभ्यता बालाथल उदयपुर का उत्खनन किसके द्वारा किया गया, तो देखिए इसका जो उत्खनन है वो किया गया था वी एन मिश्र के द्वारा। यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर थर्ड। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है, वो यहाँ पर देखना है। देखिए रंगमहल हनुमानगढ़ ये यहाँ पर सही है, ओजियाना भीलवाड़ा ये भी सही है, नगरी चित्तौड़गढ़ ये भी सही है, बरोर देखिए बरोर श्री गंगानगर के अंतर्गत है ना कि बाड़मेर में, तो यही हमारा सही आंसर होगा। तिलवाड़ा है बाड़मेर में, जोधपुरा जयपुर, सुनारी झुंझुनू, नोह भरतपुर और नगर है टोंक के अंतर्गत। देखिए कभी कभार स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं नगर और नगरी के अंतर्गत। अगर नगरी पूछे तो आपको ध्यान रखना है चित्तौड़गढ़, नगर का पूछे तो आपको ध्यान रखना है टोंक। राजस्थान के किन स्थानों से वैदिक काल के अवशेष हमें मिले हैं? तो देखिए ये मिले हैं अनूपगढ़, तरखान वाला डेरा और चक्र 64, इन तीनों स्थानों से। तो सभी हमारा यहाँ पर सही आंसर होगा। पांडवों ने अपने अज्ञातवास का जो एक वर्ष है वो भेष बदलकर मत्स्य देश के किस शासक के दरबार में व्यतीत किया था? जयसिंह के दरबार में, विराट के दरबार में, शत्रुघ्न के दरबार में या फिर विक्रम के दरबार में? तो देखिए उस समय जो मत्स्य देश के शासक थे वो थे विराट। यहाँ पर सही आंसर होगा सेकंड नंबर ऑप्शन। तो ये आप ध्यान रखिएगा, इनके दरबार में ही पांडवों ने अपना जो अज्ञातवास है एक वर्ष का वो इनके दरबार में बिताया था। तो ये आप ध्यान रखिएगा, ये 10th class की बुक के अंतर्गत ये फैक्ट दे रखा है। तो इस वीडियो के अंतर्गत इतना ही। आज का जो आपका कमेंट वर्क है वो आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना है। निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है प्राचीन स्थल के संबंध में? गणेश्वर शिखर, कालीबंगा हनुमानगढ़, आहड़ हुए जाडोल उदयपुर, गिलुंड भीलवाड़ा। तो इसका जो भी आपको सही आंसर लगे वो आपको इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है। और जो पहले 5 कमेंट होंगे उनका नाम नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत लिया जाएगा। I hope आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा। और मैं कम्प्लीटली जितना भी मैटर है 10th class की बुक के अंतर्गत फर्स्ट चैप्टर में वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा रहा हूँ। तो आप इस सीरीज को अच्छे से फॉलो करिएगा और अधिक से अधिक स्टूडेंट को फॉलो भी ज़रूर करें। अभी देखिए अधिकतर स्टूडेंट जो स्टडी है वो कर नहीं रहे हैं क्योंकि उनके सामने कोई लक्ष्य नहीं है, ना फर्स्ट ग्रेड है, ना सेकंड ग्रेड है, ना थर्ड ग्रेड है, तो वो इस समय को ख़राब कर रहे हैं। लेकिन इसकी जो भरपाई है वो हम नहीं कर पाएंगे क्योंकि समय एक बार हाथ से निकल जाने के बाद में कुछ नहीं हो सकता है। और इस वीडियो के एंड के अंतर्गत आपसे यही कहूँगा कि आप हमेशा मोटिवेट रहें। आप देखिए, आपको मोटिवेट करने की आवश्यकता नहीं होनी चाहिए, आंतरिक अभिप्रेरणा ही आपको सफल बना सकती है और आगे बढ़ा सकती है। अगर आप कहीं पर भी सफल भी हैं, थर्ड ग्रेड में आपका सिलेक्शन हो गया है या फिर होने वाला है, और अगर आप आगे बढ़ना चाहते हैं यानी सेकंड ग्रेड या फर्स्ट ग्रेड में भी अपना अच्छा परफॉर्मेंस करना चाहते हैं आने वाली भर्तियों के अंतर्गत, तो उसके अंतर्गत आपके अंतर्गत जो आत्म अभिप्रेरणा है वो होनी चाहिए, तभी आप आने वाली भर्तियों के अंतर्गत सेलेक्ट हो पाएंगे। अदरवाइज़ एक बार कहीं पर सेलेक्ट होने के बाद में 90% जो लोग होते हैं वो वहीं पर रह जाते हैं, ये वास्तविकता है। और 10% जो लोग हैं जिनके अंतर्गत काफ़ी अधिक आत्म प्रेरणा होती है तो उसके बलबूते वो आगे बढ़ते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक शेयर जरूर करिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।